दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारी वीडियोस को देखा होगा, आपको मालूम होगा बांग्लादेश की टीम का इस विश्व कप में मैंने एक मैच भी आपको नहीं हराया, एक भी ऐसा मैच नहीं हुआ जहां पे हमारा लॉस हुआ। बांग्लादेश के सारे के सारे मैच मैंने आपको क्लीन स्वीप कराया है। कभी हमारी टीम में कोई दूसरे प्लेयर रहे, कभी कोई बॉलर, कभी रिशाद हुसैन ने जिताया है क्योंकि हमने इसको वीसी बनाया, कभी इनके बॉलर्स ने तस्किन ने, तानजीब हसन ने जिताया। अलग अलग मैच अलग अलग प्लेयर्स ने हमें विन कराया है। इस वाले मैच में भी जीतने के पूरे chance रहेंगे। बस आपको एक ही चीज बोलूंगा, ये जो वीडियो में मैं आपको टीम बनाऊंगा ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम होगी, ये फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम जो भी होगी मैं अपने टेलीग्राम चैनल को पर अपनी फाइनल टीम फ्री में भेजता हूं। हमारे इसी चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे बड़ा पिन किया हुआ मिल जाएगा। अभी के अभी फ्री में ज्वाइन जरूर हो सकना। इसी चैनल पे मैं अपनी फाइनल टीम आपको सारे मैचेस की भेजता हूं। और सबसे पहले ये जो मैच होने वाला है ये एंटीगा में होने वाला है। यहाँ पे शुरू के मैचेस में रन नहीं बने, शुरू के मैचेस में रन नहीं बने, लेकिन अब जो है ना आखिरी के दोनों मैच में रन बने हैं, क्योंकि मजबूत टीमों ने वहां पे आसानी से अच्छे खासे रन बनाए हैं। यहाँ पे रन बनाना इतना कोई आसान नहीं है, लेकिन इतना कोई मुश्किल भी नहीं है। अगर कोई बल्लेबाज रुक के खेले, सही से खेले, रुक ले थोड़े से 10 बॉल 12 बॉल पहले बॉल को समझ ले, फिर वो यहाँ पे आसानी से रन बना सकता है। इस वेन्यू पे मेनली पेसर्स आपको अच्छी बॉल कर रहे हैं, लेकिन स्पिनर का भी जादू चल रहा है, क्योंकि इसी वेन्यू पे ऑस्ट्रेलिया के एडम जाम्पा को हमने कैप बनाया और उसने कमाल की बॉल किया। यहाँ पे तबरेज़ शम्सी ने हमें जिताया। अलग अलग मैच अलग अलग प्लेयर अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। और यहाँ से मैं आपको कहूँगा आमने सामने सभी को मालूम है बांग्लादेशी हारने वाली है। आमने सामने में मैच हुआ, हार्दिक पांड्या ने, अर्शदीप ने और कोहली ने अच्छा परफॉर्म किया है। सामने की टीम को से साकिब ने अच्छा परफॉर्म किया, लिटन दास ने रन बनाया। लेकिन ये काफ़ी पुराना मैच है और प्लेइंग इलेवन मेरे हिसाब से सेम रहेगा, क्योंकि कुलदीप को वापस से खिलाना चाहिए। एंटीगा के इस वेन्यू पे भी बॉल स्पिन हो रही है और प्लेयर्स में सबसे पहले रोहित शर्मा को लेना जरूरी है। मेनली रोहित शर्मा को कैप और वीसी आपको बनाना है। कब? जब अपने भारत की टीम पहले बॉल करेगी। अगर पहले बल्लेबाजी है वहां पे रोहित शर्मा को कैप वीसी तो छोड़ो, ऐसा प्लेयर भी अगर आपको मनमन नहीं है तो लेकर के नहीं चल सकते हो, क्योंकि पहले बल्लेबाजी में ज़्यादा रन बनाने के चक्कर में, पावर प्ले में छक्के मारने के चक्कर में अपना विकेट दे करके चला जा रहा है। लेकिन अगर अपने इंडिया की टीम पहले बॉल करेगी वहां पे बावन रन ऐसे रन बना करके देगा, क्योंकि मालूम है कि सामने वाली टीम ने 140 बनाया है, कि इसे 100 ही बनाया है कि 180 बना लिया है, उसी हिसाब से खेलेगा। और वैसे भी 100 या फिर 140 ही का स्कोर आने वाला है। तो अगर अपने इंडिया की टीम पहले बॉल कर रही है वहां पे चेस करते हुए रोहित शर्मा का बल्ला चलेगा, ये कंफर्म है, ये कंफर्म है। और कोहली को भी यहाँ पे रन बनाना जरूरी है, क्योंकि लगातार सारे मैच फ्लॉप हुआ आईपीएल के फॉर्म से, लेकिन ये आमने सामने के वेन्यू पे क्या गजब का परफॉर्म किया आमने सामने में।
ऋषभ पंत को भी लेना जरूरी है क्योंकि ऐसा कीपर खेलेगा। यहाँ से जरूरी है आपके लिए सूर्या तभी रहेगा जब अपने इंडिया की टीम पहले बल्लेबाजी करेगी, फिर वहां पे रोहित शर्मा जरूरी नहीं, सूर्या रहेगा। लेकिन अगर अपने इंडियन टीम पहले बॉल कर रही है तो वहां पे रोहित शर्मा जरूरी रहेगा, सूर्या आपके लिए इतना जरूरी नहीं रहेगा। हार्दिक पांड्या मेनली तभी जरूरी रहेगा जब अपने इंडियन टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है। अगर मान लो कि इंडियन टीम पहले बॉल कर रही है तो वहां पे सिर्फ और सिर्फ ऐसा बॉलर आपको इसको लेना होगा और बॉलिंग से ही आपको दो ओवर करेगा और सबसे ज्यादा अगर हुआ तो तीन ओवर बॉल करेगा, यानी कि इसके बॉलिंग से ओवर पूरी तरीके से कम किए जा रहे हैं। तो ऐसा बॉलर लेना आपके लिए काफी रिस्की रहेगा। और अगर अपने इंडियन टीम पहले बॉल कर रही है वहां पे मैं सूर्या के ऊपर रिस्क लूंगा, सूर्या को शायद से लेकर के नहीं चलूंगा क्योंकि चेस करते हुए मुझे लग रहा है कि शुरू के तीन प्लेयर या फिर शुरू के चार प्लेयर ही मैच को खत्म करके ले जाएंगे। रविंद्र जडेजा बॉलिंग से आपको तीन ओवर करीब बॉल भी करेगा, कैच वगैरह भी पिछले मैच में गजब के किया है और फिर ये आपको बल्लेबाजी में भी बैकअप दे सकता है। अक्षर पटेल इस समय फॉर्म में है क्योंकि ऐसा कीपर ऋषभ पंत खेल रहा है और ऋषभ पंत जो है ना दिल्ली के लिए आईपीएल में दोनों सेम टीम के लिए खेले हैं, इसीलिए अक्षर पटेल जडेजा से ज्यादा अच्छी बॉल कर रहा है। यही अगर अभी धोनी धोनी को ऐसा कीपर खिलाओ तो वहां पे अक्षर पटेल अच्छा नहीं करेगा, वहां पे जडेजा अच्छा करेगा, क्योंकि फिर धोनी और जडेजा ने आईपीएल में एक साथ काफी मैच खेले हैं, पीछे से समझाते रहते हैं कि कैसे बॉल करना है, कहाँ पे बॉल करना है। लेकिन यहाँ पे क्योंकि पीछे ऋषभ पंत है तो इसी वजह से अक्षर पटेल का समय अच्छा चल रहा है। कुलदीप का भी सेम वही है, अर्शदीप भी जरूरी है, बुमराह भी जरूरी है। तो ये चार बॉलर्स को लेना ही लेना है। अब यहाँ पे आपको हार्दिक पांड्या और जडेजा में से किसी एक को लेकर के चलना है, है ना, और यहाँ से सूर्या और रोहित शर्मा में से किसी एक को लेकर के चलना है। बाकी यहाँ से कोहली, ऋषभ पंत और यहाँ से बॉलर्स में अक्षर पटेल, कुलदीप, अर्शदीप और बुमराह, ये सब जरूरी है। बॉलर्स में शुरू की ओर से अर्शदीप और बुमराह बॉल करेंगे शुरू के चार ओवर, एक ओवर फिर हार्दिक पांड्या करेगा, एक ओवर अक्षर पटेल करेगा। आखिरी के चार ओवर्स में दो ओवर बुमराह करेगा, दो ओवर अर्शदीप आपको करके देने वाला है। मैचअप में सिर्फ एक ही बॉलर का नाम है मुस्तफिजुर रहमान, इसी ने मैच खेले हैं अपने इंडिया के सामने क्योंकि सबसे पुराना बॉलर है और मुस्तफिजुर ने रोहित शर्मा के सामने अच्छी बॉल करेगा। और मुस्तफिजुर के इस वाले मैच में शुरू की ओर से बॉल करने के पूरे chance है क्योंकि लेफ्टी बॉलर है, चाहे रोहित शर्मा हो, चाहे अपना कोहली हो, चाहे वो ऋषभ पंत हो, सारे बल्लेबाजों ने शुरू के तीन के तीनों बल्लेबाजों ने लेफ्टी बॉलर्स के सामने काफी स्ट्रगल किया है। अब मेनली रोहित शर्मा ने, रोहित शर्मा पिछले मैच में भी फजल फरूकी की बॉल पर अपना विकेट गंवाया है, लेफ्टी बॉलर्स के सामने बिल्कुल भी सही परफॉर्म नहीं कर पा रहा है। और यहाँ से बांग्लादेश की टीम भी मेरे हिसाब से सेम रहेगी। एक चीज देखने वाला है कि बांग्लादेश की टीम पांच मेन बॉलर्स के साथ खेल रही है, यानी कि महमूदुल्लाह जो कि अपने इंडिया के सामने अच्छी बॉल करता है, इसको भी ओवर नहीं मिलेंगे। साकिब उल हसन को भी मैक्सिमम एक ओवर मिलेगा या फिर दो ओवर मिलेगा या फिर वो भी नहीं मिलेगा, क्योंकि पांच पहले से ही इनके मेन बॉलर खेलते हुए नजर आ रहे हैं। तो मेनली आपको अगर साकिब को लेना है तो ऐसा बल्लेबाज लेना, महमूदुल्लाह को लेना है ऐसा बल्लेबाज लेना, क्योंकि बॉलिंग से इनके ओवर ना के बराबर होंगे।
बल्लेबाज में तानजीत को लेंगे नहीं, है ना, संतो को अभी के लिए मेरा भरोसा नहीं है। और साकिब को लेकर के देखो यहाँ से चार अच्छे प्लेयर निकल के आ सकते हैं। लिटन दास क्योंकि अपने इंडिया के सामने ही हमेशा रन बनाता है, क्योंकि जब से इसकी कोहली से एक बार थोड़ी सी बहस टाइप की हुई उस समय से अपने इंडियन टीम के सामने लिटन दास ने एकदम सीरियस होकर खेलना शुरू कर दिया है और हालिया दिनों में इसने काफ़ी रन भी बनाए हैं अपने इंडियन टीम के सामने। ऐसा कीपर भी खेलेगा तो इसको लेकर के ज़रूर से चल सकते हैं अगर आप जीएल की टीम बना रहे हो। और उसके अलावा यहाँ से टी हृदय इस पूरे विश्व कप में अकेला बल्लेबाज है जिसने हर मैच में रन बनाने की पूरी कोशिश किया और रन बना भी रहा इसी वेन्यू पे ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम के सामने पहले मैच में इसने 40 रन बनाए हैं। तो टी हृदय हो गया और महमूदुल्लाह हो गया, ये दोनों में से कोई ना कोई एक ऐसा प्लेयर होगा जो कि इस वाले मैच में आपको ड्रीम टीम में नजर आने वाला है, क्योंकि टी हृदय जो है फॉर्म में है, है ना, और महमूदुल्लाह जो अपने इंडियन टीम के सामने हमेशा अच्छा परफॉर्म करने वाला प्लेयर है, हमेशा अपनी इंडियन टीम के सामने हमेशा रन बनाता है और कई बार इसने बॉलिंग से भी अच्छा परफॉर्म किया है। साकिब को अगर लेना भी है तो सिर्फ ऐसा बल्लेबाज से लेना, साकिब के अपने मन के ऊपर है कि ये अच्छा खेलेगा कि नहीं खेलेगा। भाई अगर ये स्लो खेलने जाएगा, अगर ये चौके मारने जाएगा तो ये कंफर्म है कि रन बना ले जाएगा, लेकिन अगर ये छक्के मारने जाएगा तो कंफर्म है कि ये 10 रन भी नहीं बना पाएगा, क्योंकि मेनली स्लो खेलने वाला प्लेयर है तो 20 ओवर के मैच में तभी रन बना पा रहा है जब ये चौके मारने जा रहा है, जब ये गैप पे चौके मारने जा रहा है तभी ये रन बना पा रहा है। ओवरऑल ये फ्लॉप हो रहा है पूरे विश्व कप में, क्योंकि ये छक्के मारने जा रहा है। इस वाले मैच में इसने एक भी छक्के नहीं मारा, वहां पे ये चला है। ये वाले मैच में इसने बॉल से अच्छा कर लिया, लेकिन मेनली आपको मालूम होगा कि इसने बॉलर्स को मेनली विकेट लिया है। और यहाँ से मेनली कहूँगा कि आपके लिए जरूरी महमूदुल्लाह और टी हृदय रहेंगे। साकिब को बॉलिंग से ओवर मिलेगा नहीं, और अगर कहीं ये 20 ओवर का मैच खेलने गया, छक्के मारने जाएगा, वहां पे फ्लॉप भी हो जाएगा। बॉलर्स में रिशाद हुसैन जो कि इनका विकेट टेकर बॉलर है, इस समय गजब की बॉल कर रहा है, ऑस्ट्रेलिया के सामने भी अच्छी बॉल किया है, पूरे विश्व कप में फॉर्म में नजर आ रहा है, तो लेकर के जरूर से चल सकते हैं अगर बांग्लादेश की टीम पहले बॉल कर रही है। यहां से मुस्तफिजुर रहमान जरूरी आमने सामने भले ही फ्लॉप हुआ है, लेकिन क्योंकि ये लेफ्टी बॉलर है, क्योंकि आखिरी की ओर से बॉल करेगा, वहां पे एक जरूरी बॉलर रहेगा। वैसे भी हार्दिक पांड्या के सामने भी इसने अच्छी बॉल किया है। अगर बांग्लादेश की टीम पहले बॉल कर रही है तो इनकी ओर से दो बॉलर है जो कि गजब के फॉर्म में नजर आ सकते हैं। पहला नाम है मुस्तफिजुर रहमान का, दूसरा नाम है यहाँ से रिशाद हुसैन का। ये दो बॉलर इनकी ओर से जरूरी हो सकते हैं। इनकी ओर से हर मैच में शुरू की ओर से बॉल करे तानजीम, यहाँ से तानजीम हसन और तस्किन, लेकिन क्योंकि सामने रोहित शर्मा रहेगा जो कि लेफ्टी बॉलर्स के सामने रन नहीं बना पा रहा है, तो इस वाले मैच में मुस्तफिजुर रहमान आपको नई बॉल से बॉल करने आने वाला है।
ध्यान रखना इस मैच में मुस्तफिजुर आपको शुरू की ओर से बॉल जरूर करेगा, मुस्तफिजुर के बॉल से अच्छा करने के भी chance रहने वाले हैं। और उसके अलावा यहाँ से अगर आप चेक करोगे मैचअप में तो कोई मैचअप है ही नहीं। अर्शदीप ने और हार्दिक पांड्या ने और अक्षर पटेल, जडेजा सभी ने अच्छा बॉल किया है साकिब के सामने। साकिब के सामने साकिब ने दो बॉलर्स पर रन भी थोड़े से बनाए हैं, हार्दिक पांड्या पर और जडेजा पे। बाकी दो दोनों दोनों जो अच्छे बॉलर है उनके खिलाफ भी ये फ्लॉप ही हुआ है, तो मेनली ध्यान रखना। और यहाँ से कोई ऐसा प्लेयर है नहीं इसको जो कि खेले। मेनली यहाँ से ये टीम मैंने मेनली तब के लिए बनाई है जब यहाँ से अपने इंडियन टीम पहले बल्लेबाजी करेगी। अगर मान लो कि अपने इंडियन टीम पहले बॉल कर रहे हैं, पहले अगर बॉलिंग है तो वहां पे आप दो चेंज कर सकते हो, साकिब और हार्दिक पांड्या को ना लेकर के रिशाद हुसैन और यहाँ पे रविंद्र जडेजा को ले सकते हो, क्योंकि हार्दिक पांड्या को अगर पहले बॉल होगा अपने इंडियन टीम का तो बॉलिंग से ओवर मिलेगा दो ओवर करीब, और फिर बल्लेबाजी में इसको chance ही नहीं मिलेगा। शुरू के तीन या चार ही प्लेयर आपको मैच खत्म कर देंगे। और यहाँ से एक और प्लेयर जो कि साकिब है, अगर मान लो कि पहले बल्लेबाजी है, अगर मान लो कि बांग्लादेश की पहले बल्लेबाजी है तो साकिब वहां पे रन बढ़ाने को जाएगा, छक्के मारने की कोशिश अगर कर रहा है तो वो बुरी तरीके से फ्लॉप हो सकता है। और रिशाद हुसैन इस समय फॉर्म में ऐसा बॉलर, रिशाद भी अच्छा कर सकता है, मुस्तफिजुर रहमान भी और जडेजा भी। ये तीनों प्लेयर के ऊपर मैंने रिस्क लिया अगर अगर अपने इंडियन टीम पहले बॉल करेगी, लेकिन अगर पहले बल्लेबाजी है वहां पर मैं इतना भरोसा नहीं करूंगा, वहां पर मैं ऐसा सेफी टीम लेकर के चलने वाला हूं। ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है। फाइनल टीम जो भी होगी वह टॉस होने के बाद अपने इसी वाले टेलीग्राम चैनल के ऊपर अपनी फाइनल टीम आपको भेज दूंगा। हमारे इस चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे पिन के बाद लिंक मिल जाएगा, अभी कभी फ्री में ज्वाइन हो जाना। इसी चैनल पे आपको हमारी फाइनल टीम मिलने वाली है। और हाँ, चैनल पे नए आए हो, पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना, इसमें आपको कोई चार्ज नहीं देना, आपके लिए फ्री का लाल बटन है, इसके लिए हम काफी मेहनत कर रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना अगर आपको यह वीडियो यूजफुल लगा हो।